हे गाइस, देखिए यहाँ पर मैं आपको कुछ ऐसे स्टॉक बताने वाला हूँ जहाँ पर आप बाइंग पोजीशन बना सकते हो, सही है, और अगले दिवाली तक आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। कुछ ऐसे हैं जो आपका पैसा डबल भी कर सकता है, कोई आपका ऐसा है जो आपका पैसा 3 से 4 गुना भी कर सकता है। सारे स्टॉक्स को मैं एक एक करके बताऊंगा और ये बहुत ही शॉर्ट वीडियो है, बहुत ही शॉर्ट वीडियो है। और देखिए इसमें मैं कोई ज़्यादातर आपको फंडामेंटली टेक्निकली नहीं बताऊँगा, ज़्यादातर इसमें लेक्चर रहेगा, इस वजह से क्योंकि ये सारे स्टॉक्स जो आपने थंबनेल में देखे हैं इसके बारे में ऑलरेडी मैंने जो है मान लीजिए five to ten video already upload कर दिया है। तो एक ही चीज़ को बार बार बोलने से अच्छा है कि डायरेक्ट बता देना सही होगा। और हालांकि आप इसको पोर्टफोलियो के तौर से समझ सकते हो जो मैं खुद खरीदने वाला हूं इस दिवाली में, और इस दिवाली से अगली दिवाली तक। देखिए दिवाली जब भी आती है हम सेलिब्रेट करते हैं, क्यों सेलिब्रेट करते हैं पता नहीं है, लेकिन इतना तो है अगर कुछ और स्पेशल हो जाएगा ना तो दिवाली सेलिब्रेट करने का मज़ा ही कुछ और हो जाएगा, है कि नहीं है। तो उसी तरीके से अगले दिवाली तक मैं खुद अपने आप से एम रखता हूँ, एक गोल रखता हूँ भाई, एक गोल रखता हूँ कि मुझे कम से कम मेरा पैसा जो है डबल से ट्रिपल तो कर लेना है अगले दिवाली तक। इसलिए ये जो मैं आपको स्टॉक बताने वाला हूँ ये मैं खुद खरीदने वाला हूँ, हालांकि मैं आपको साथ शेयर करूंगा। तो सबसे पहला जो स्टॉक है Bajaj finance. हाँ Bajaj finance, पता नहीं यार, देखो मेरा एक हैबिट है, या आप बोलो चाहे ये मेरा गंदा हैबिट है या घटिया हैबिट है, कुछ भी बोलो, लेकिन मेरा एक हैबिट है, जो स्टॉक एक न्यू हाई बनाते जाता है मैं उसी को खरीदता हूँ। मैं कभी वो स्टॉक को नहीं खरीदता जो लो एंड हाई लगाता। मतलब देखिए, देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा, मैं फिर से समझाता हूँ, सही है। हम ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, बाय करते हैं स्टॉक को, सही है ना। कहाँ पर बाय करते हैं भाई, बाय लो करते हैं कि नहीं। हम क्या करते हैं, बाय लो, नीचे में खरीदते हैं और बेचते कहाँ हैं, सेल हाई, हाई में। हम यही करते हैं ना कि हमने बाय यहाँ पर किया, सेल यहाँ पर किया। लेकिन नहीं यार, ये, ये तो सबको पता है, क्या प्रॉफिट कर पा रहे हो। मेरे पोर्टफोलियो में तो खुद है 500% का प्रॉफिट है, 800% का प्रॉफिट है, 50% का प्रॉफिट है, पैसा डबल है, कुछ 300% का प्रॉफिट है, है, है कि नहीं है। लेकिन मैं क्या करता हूँ पता है, जस्ट अपोजिट, ये सेल को नीचे ला देता हूँ और ये बाय को ऊपर भेज देता हूँ। मतलब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं सेल करता हूँ और यहाँ पर मैं बाय करता हूँ। पता है मैं क्या करता हूँ, buy high and sell low. मतलब मेरा स्ट्रेटेजी क्या है, buy high and sell low का मतलब देखिए, जब भी कोई स्टॉक हाई एंड हाई बनाता रहता तो उसको बाय करने की कोशिश कीजिए, समझ रहे हैं ना। और सेल लो का मतलब मैंने क्या बोला, सेल लो, जब बेचना कब है आपको, नीचे, जब आपको वो स्टॉक दिख रहा है कि भाई नीचे आना स्टार्ट कर दिया तब आप बेचने की कोशिश कर सकते हो। लेकिन हम आज तक उल्टा स्ट्रेटेजी फॉलो करते हैं भाई। देखो आप मानो चाहे मत मानो, ये बुक में लिखा है, आप अगर 50 भी कॉमेंट कर दोगे ना तो मैं नहीं मानने वाला। क्यों, बुक में लिखा गया, बहुत ज़्यादा ज्ञान है आपको, तो चलिए आपका नाम का भी बुक होना चाहिए, है नहीं है तो चुपचाप रहिए, जो यहाँ पर बताया जरा फॉलो कर सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, सही है ना। तो आपको क्या करना है कि जब हम क्या करते हैं कि भाई सेल हाई है कि नहीं, हम क्या करते हैं सेल हाई कर देते हैं। अब भाई हम कहाँ सेल करना है नहीं पता चलता, लेकिन एक स्टॉक जब नीचे पूरी तरीके से गिरना स्टार्ट कर देता है ना तो हमें बेच देना चाहिए।
और उसी तरीके से है Bajaj finance. अगर मैं इसको आपका पूरा चार्ट दिखाऊंगा तो भाई यहाँ पर देख लीजिए, ये मैंने क्या बोला था कि बाय हाई, आप कहीं पर भी देख लीजिए Bajaj finance का ये भी हाई है। यहाँ से मान लीजिए चार्ट को हम गायब कर देते हैं, गायब कर देते हैं, भाई ये चार्ट है ही नहीं, ये क्या है, ये इसका हाई है, है कि नहीं, यहाँ पर हाई होगा, सही है, यहाँ पर एक हाई बनाया, उस तरीके से नया हाई फिर यहाँ पर एक बनाया, फिर यहाँ नया हाई बनाया, फिर यहाँ पर नया हाई बनाया, फिर यहाँ पर नया हाई बनाया। यहाँ देख लीजिए ये क्या है, क्या है, हाई एंड हाई बनाते जा रहा है ना। बेचना कब है, लो, जब ये स्टॉक नीचे जाना स्टार्ट किया, तो इसीलिए मैं बोलता हूँ सेल लो, जब स्टॉक नीचे जाना स्टार्ट करता है तो बेच दीजिए। लेकिन लोग क्या बोलते हैं कि नहीं भाई बाय लो, कहाँ खरीदोगे, कहाँ खरीदोगे, जब स्टॉक मार्केट में गिरना स्टार्ट कर देता है तो भाई दुनिया का पता भी नहीं चलता चश्मे लगाने से। अब ये Bajaj finance फिर से देखेगा, ये इस तरीके से जाना कोशिश करेगा, तो अगली दिवाली तक मैं सोचता हूँ कि ये स्टॉक जो है मेरा पैसा डबल कर देगा, सही है। ये मेरा खुद का स्ट्रेटजी है, चाहे आप जो भी समझो। और दूसरा जो स्टॉक है भाई vikas Multicorp. देखिए vikas Multicorp में पता नहीं मुझे ऐसा लगा, इसलिए मैंने क्या किया, अपनी पोजीशन को बढ़ा दिया। बढ़ाने का मतलब मैंने और ज़्यादा पैसा लगा दिया। मुझे लगता है कि आने वाले अगली दिवाली तक, अगली दिवाली तक नहीं, ये स्टॉक मैं दो साल तक तो रखना ही चाहता हूँ, क्योंकि देखिए छोटे स्टॉक, आपने ये तो सुना होगा कि राकेश झुनझुनवाला ने, अ, दो रुपये का टाइटन खरीदा भाई बेच दिया दो सौ में। ये कौन घटिया घटिया बातें बताता है यार, ये कौन है, ये ऐसे तो ऐसे लग रहा है कि भाई ये गलत बात बताते हैं आपको। ये जो देख रहे हो ना, ये, ये जो देख रहे हो ना टू थाउजेंड, ये टू-, दो रुपये से टू थाउजेंड, यहाँ से ये जो ब-, बीच का ये जो जनरेशन आपको दिख रहा है ना, यहाँ जो ट्रैवल करना पड़ा ना, ये आसान नहीं था भाई। बीस साल था यहाँ पर, बीस साल, समझ रहे हो ना, बीस साल था, तब जाके दो रुपये का शेयर दो हज़ार बन चुका। हम अगर हमें किसी स्टॉक को बीस दिन अगर होल्ड करने के लिए बोल दिया गया ना, तो हम तो स्टॉक मार्केट ही छोड़ के चले जाएंगे। ऐसा नहीं करना चाहिए भाई। आप ये मत देखो दो रुपये से दो हज़ार बन गया, टाइम देखो, क्या आपके पास इतना टाइम है, बीस साल रुक सकते हो? तो भाई मैं बीस साल नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन मैं खुद से बोल रहा हूँ कि मैं दो साल तो रुक सकता हूँ, दो से चार साल तो रुक सकता हूँ, है कि नहीं? पैसा बनाना है। और देखिए मेरा, मेरे अंदर एक घमंड है, मेरा ये घमंड है कि कम से कम स्टॉक मार्केट से फाइव थाउजेंड तो लेके, लेके जाना ही है। अगर यहाँ पर अगर मैं आता बीस परसेंट के लिए, पचास परसेंट के लिए, तो इससे अच्छा था ना सब्जी मंडी में जाके बैठ जाता। क्या ज़रूरत थी स्टॉक मार्केट में आने के लिए? आप जाके सब्जी मंडी वाले से जाके पूछना आपके घर के आसपास, या कब्जी, कभी भी अगर आप सब्जी लेने के लिए जाओगे, वेजिटेबल लेने के लिए जाके पूछिएगा भाई आप कितना कमा लेते हो। छोड़िए यार सब्जी मंडी तो बहुत ज़्यादा बोल दिया, पानी पूरी वाले से जाके पूछ लीजिएगा, वो खुद बोलेगा भाई डेली हज़ार दो हज़ार कमा लेता हूँ, पूछ लीजिएगा। ये तो मैं नॉर्मल वाले को बोला, हाई फाई वाले को जाकर लोग बोले वो और भी हाई बोलेंगे। तो अगर मान लीजिए बीस पचास परसेंट लेना ही था तो पानी पूरी का काम कर लेते भाई, वेजिटेबल वो कर लेते, है कि नहीं, सब्जी मंडी में। लेकिन अगर आपको पैसे को दो गुना, पाँच गुना या दस गुना करना है ना, तो आपको टाइम तो देना पड़ेगा। तो vikas Multicorp में मुझे ऐसा लगा कि मुझे अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है, गवर्नमेंट भी सा-, सपोर्ट कर रही है ऐसी कंपनी को, तो इसलिए मैंने पोजीशन बना दिया। अब देखिए अगले दिवाली में क्या मुझे लॉस होगा या प्रॉफिट होगा। अब उसके बाद देखिए मैंने आपको बोला था भाई coal india को नहीं खरीदने के लिए, सही है। यहाँ पर देखिए अभी जो इसका टारगेट दिया जा रहा है वन नाइन्टी का टारगेट दिया जा रहा है, वन नाइन्टी का टारगेट दिया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं फिर भी यहाँ पर आप लोगों को लगभग थ्री परसेंट के आसपास आपको उछाल देखने को मिला। लेकिन मैं अभी भी, अ, लगभग एक दिन पहले मैंने वीडियो बना के बोला था भाई coal india को नहीं खरीदने के लिए, तो आपके हिसाब से मैं अभी क्या बोलूँगा, कमेंट कर सकते हो आप। अभी भी मैं बोलूँगा नहीं, नहीं बोलूँगा। अभी भी coal india का जो टारगेट दिया जरा 190, मैं इसलिए coal india को इस वीडियो में शामिल कर रहा हूँ कि भाई 190 का टारगेट दिया जरा, बहुत सारे लोग खरीद लेंगे, तो मैं आपको बोलूँगा खरीद सकते हो, शॉर्ट टर्म में खरीद सकते हो, लंबे समय के लिए मत खरीदेगा, धोखा खा जाओगे भाई। यही वो coal india जो अगले पाँच ही क्या दस सालों से भी एक रुपया का भी प्रॉफिट नहीं दिया, समझ रहे ना। तो प्रॉफिटेबल बिजनेस नहीं है, तो यहाँ से आप लंबे समय की उम्मीद मत कीजिएगा। अगर आप ट्रेडर हो भाई, अगर आप अच्छी तरीके से ट्रेड कर लेते हो तो पैसा निकाल सकते हैं, लेकिन लंबे समय की उम्मीद मत कीजिएगा, लॉन्ग टर्म में पैसा मत लगाइएगा। बाकी आपकी मर्जी रहेगी, मेरे हिसाब से नहीं करना चाहिए। और लास्ट में जो गति है, अपना गति दिखाई दिया आप लोगों को, है कि नहीं। जिस दिन फर्स्ट डे ही मैंने आप लोगों को बताया था उसी दिन मैंने खुद ही खरीदा था, और आज के रेट में भी आपको भी अच्छा खासा प्रॉफिट दे रहा होगा। I hope, मुझे उम्मीद है कि आपको भी अच्छा खासा प्रॉफिट दे रहा होगा। बाकी आपकी मर्जी रहेगी। आज के रेट में भी स्टॉक लगभग 11% के आसपास दौड़ चुका है। और देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं आज लगभग, अ, तीन दिन के अंदर ही ये स्टॉक ने लगभग 25% के आसपास प्रॉफिट दे दिया, लेकिन मैं नहीं मानता कि ये स्टॉक ने तीन दिन के अंदर प्रॉफिट दिया, मैं नहीं मानता। अगर आप प्रूफ भी, अगर आप प्रूफ भी कर दोगे तो भी मैं नहीं मानता, क्योंकि ये स्टॉक को लगभग मैंने जो है तीन से चार महीने पहले वीडियो बनाया था या बताया था आप लोगों को, सही है, लेकिन उससे दो महीने पहले से मैं ये स्टॉक के बारे में रिसर्च कर रहा था। देखिए मैं आपको बताता हूँ, आप किसी भी यूट्यूबर को फॉलो कर लो, किसी भी यूट्यूबर को फॉलो कर लो, वो आपको गति जैसा स्टॉक नहीं बताया होगा, vikas Multicorp जैसा स्टॉक नहीं बताया होगा, बायोफिल केमिकल जैसा स्टॉक आपको नहीं बताया होगा, और एक क्या बताया था यार बायोटेक करके, ये जो ऐसे ऐसे स्टॉक कोई भी आपको नहीं बताएगा। बहुत मेहनत करना पड़ता है, बहुत मेहनत करना पड़ता है, ढूंढना पड़ता है। मैं बोल रहा हूँ ना, ज़मीन खोद खोद के निकालना पड़ता है ऐसा स्टॉक। आप बहुत सारे स्टॉक आप यूट्यूबर को देखोगे तो निफ्टी वाले स्टॉक ही ज़्यादा बताएंगे, जो आसपास आपको दिखाई देते हैं तो वही बताएंगे, लेकिन ऐसे स्टॉक आप ज़्यादातर नहीं देखोगे। अगर यूट्यूब में भी आप सर्च मार के देखिए, बहुत कम ही वीडियो आपको दिखाई देगा, बहुत कम। तो भाई गति ने भी आप, मुझे लगता है भाई मुझे तो ये 60% का प्रॉफिट दे दिया, पता नहीं पैसे डबल करके आगे देखेंगे सिचुएशन जब अपग्रेड होगा। लेकिन अभी तो मैं बोलूँगा भाई होल्ड करने के लिए थोड़ा बहुत करेक्शन हो सकता है, करेक्शन हो सकता है, क्योंकि स्टॉक मार्केट कभी भी ऐसे नहीं चलता, स्टॉक मार्केट ऐसे ऐसे चलता है। तो जब नीचे आएगा तो ऊपर भी जाएगा, तो ऐसे जाएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया था vikas Multicorp ट्वेंटी रुपीज़ पे गया था, फिर नीचे आया, लेकिन मैंने क्या बोला था भाई, मैंने फिफ्टी में खरीदा, रियल प्राइस पे खरीदना है ना। तो इसीलिए मेरे हिसाब से मैं गति को होल्ड करने वाला हूँ अगले दो साल तक। लेकिन फिर भी अगले दिवाली में मुझे लगता है कि गति काफ़ी अच्छा परफॉर्म करके दिखाएगा, और नहीं तो अगर बीच में प्रॉफिट बुकिंग आता है तो प्रॉफिट बुकिंग भी करके निकल सकते हैं। और बाकी हमारे यहाँ जो है एक पोर्टफोलियो बना के बताया जाता है, वो चार्जेबल होता है, नॉलेजेबल पेड पोर्टफोलियो होता है, जहाँ पर आपको बताया जाता है आने वाले साल में, दो साल में आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट निकाल के दिखा सकता है। और देखिए हमें, अच्छा आपको पता है कि आने वाले दो साल में क्या होने वाला है? नहीं पता, हमें तो कल के बारे में ही नहीं पता है, है कि नहीं। तो आ, आपको तो ये पता है कि आज क्या हो रहा है, और ये भी पता होगा कि यस्टरडे क्या हुआ था, तो ये सबको पता है, है कि नहीं है, सबको पता है यस्टरडे क्या हुआ, वो सबको पता है। तो उसी तरीके से जो पीछे हो रहा है हमें उससे कुछ नहीं लेना देना। आप यहाँ पर खड़े हो, हमें पीछे के बारे में पता है, लेकिन अगर आप फ्यूचर देख पाओगे तो ही आप किसी स्टॉक में प्रॉफिट कर पाओगे, समझ रहे हो ना। तो इसी तरीके से फ्यूचर कंडीशन को जज करते हुए हमारी तरफ से आपको फ्यूचर वाले स्टॉक बताए जाते हैं। फ्यूचर ग्रुप की बात नहीं कर रहा मैं, जनरेशन की बात कर रहा हूँ। आने वाले जनरेशन में पहले हमारे पास मोबाइल नहीं था, अगर मोबाइल था भी तो पहले टेन के जी का था, टेन के जी से फिर फाइव के जी का हुआ, फाइव के जी से फिर नोकिया ने लाया एक बहुत छोटा और सिंपल और साधारण फ़ोन लाया, इसलिए नोकिया बहुत ज़्यादा फेमस था। उसके बाद आज के डेट में देख सकते हैं एक इंसान जो है पाँच मोबाइल भी लेके चल सकता है, इतना ज़्यादा। तो ये क्या हुआ, जनरेशन बाई जनरेशन चेंज हो चुका। उसी तरीके से फ्यूचर जनरेशन को डिसाइड करते हुए आपको पोर्टफोलियो बना के दिया जाता है अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो। हालांकि लास्ट वीडियो में भी मैंने अपना नंबर दिया था, और नहीं तो कल परसों फिर से मैं आपको बता दूंगा अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको डीमेट अकाउंट फ्री में है तो धीरे धीरे आपको नॉलेज भी मिल जाएगा। वैसे भी एंजल जीरो जैसे जो प्लेटफॉर्म है, ये अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, क्या बेचना है, नहीं बेचना है, intraday, future, option, short term, long term, ये सब कुछ आपको बताया जाता है। तो डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ये एंजल का ग्रुप है, ये एंजल का ग्रुप है, सही है। तो यहाँ पर आप लोगों को नॉलेज वगैरह और टिप्स वगैरह दिया जाता है। केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो।